कॉंग्रिस के लिए ये खबर किसी सदमे से कम नहीं हो सकती और बीजेपी के लिए तो मामला मैदान मारने सरीका है वैसे तो ये खबर बहुत पहले से आ रही है कि कुछ और कॉंग्रिसी विधायक कॉंग्रिस छोड़ बीजेपी में शामिल होंगे संभावना थी कि बुंदेल खंच से कम से कम तीन और महा कॉंशल से एक कॉंग्रिसी विधायक तूटेगा पर ये किसी ने नहीं सोचा था कि ये विधायक छिनवाड़ा जिले के किसी सीट से होगा ये वो जिला है जहाँ पूर मुख्यमंद्री कमलनात का दबदबा रहा है जहां से वो लगातार कई बास सांसद रहे उनके विधायक का चुनाव लड़ने के बाद इस सीट के वारिस उनके बेटे नकुनात बने चिनवाड़ा जिले में साथ विधानसिभा सीटे हैं चिनवाड़ा, सौंसर, चौरई, जुननारदेव, परासिया, पांडुर्ना और अमरवाड़ा जिसमें से कुछ पर बीजेपी और कॉंग्रेस का बराबरी का कबजा रहा है पर पिछले चुनाव याने की साल 2018 के चुनाव में चिनवाड़ा जिले की सारी सीटों से बीजेपी का सूपड़ा ही साफ हो गया ये सारी की सारी सीटें कमनात की जोली में ही गिरी अब खबर है कि बीजेपी ने इस गड़ में सेंध लगा कर एक विधायक को तोड़ लिया है वसे आपको याद दिला दें कि कमनात को भी पहले से ही इस बात का डर था जिस वज़े से कुछ समय पहले विधायकों को कॉंग्रिस में ही बने रहने की शपद दिलवाई गई थी पर लगता है कोई विधायक वो शपद भूल चुका है खबर है कि कोरोना से निपटने के बाद बीजेपी का सत्ता और सगठन फिर से एक्टिव हो गया है और विधायकों से बातचीत शुरू कर चुका है ये महनत रंग भी लाई है और एक विधायक कॉंग्रिस छोड़ बीजेपी में शामिल होने तयार हो गया है पर फिलहाल ये खुलासा नहीं हुआ है कि साथ सीटों में से कौन से सीट का विधायक गल बदलने को राजी हुआ है फिलहाल इस नाम का खुलासा होना बागी है